Morning children, welcome to my YouTube channel. बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 5.3 का क्वेश्चन नंबर टू का थर्ड पार्ट। और क्वेश्चन नंबर टू में हमें बोला है कि हमें एपीज दिए हैं, इन एपीज का सम निकालना है। तो मतलब जैसा ये एपी हमें दिया है, इसका जो भी टर्म्स हैं उनका हमें सम निकालना है। लेकिन सम निकालने के लिए सबसे पहले हमें नंबर ऑफ टर्म्स का पता होना जरूरी है। हमारे पास नंबर ऑफ टर्म्स नहीं है क्योंकि हमें एपी दिया है और लास्ट में टर्म दी है। तो ये जो लास्ट वाली टर्म मतलब ए एन दिया है। सो ए एन का फॉर्मूला अप्लाई करके पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, इसमें एन निकालना पड़ेगा। सो, इसके लिए ए, ए हमें एपी से मिलेगा, ए है माइनस फाइव और कॉमन डिफरेंस हमारे पास हो जाएगा A two minus A one, okay. और ए टू क्या है बच्चों, माइनस एट और माइनस का साइन फॉर्मूले में है और ए वन है minus five. So minus eight minus into minus plus, plus का फाइव, अब बच गया हमारे पास minus three. So common difference आ गया, कॉमन डिफरेंस आ गया माइनस थ्री, ए है माइनस फाइव, ए एन हमें गिवन है, ए, ए एन का फॉर्मूला लगा लेंगे, A plus N minus one into D. और ए एन कितना है बच्चों, minus two hundred thirty, A है हमारे पास माइनस फाइव प्लस एन हमें नहीं पता, फाइंड आउट करना है, कॉमन डिफरेंस है थ्री। सो अरेंज कर लेंगे पहले लाइक टर्म्स को, minus two hundred thirty minus का फाइव लेफ्ट में प्लस का हो जाएगा और N minus one into minus three, okay. So minus two thirty is greater, plus का फाइव इज स्मॉलर, हमारे पास रह जाएगा minus two hundred twenty five equals to N minus one और ये जो माइनस का थ्री है ये लेफ्ट साइड में डिवाइड कर देगा। सो माइनस से माइनस कट गया, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, वन बचा गया फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ा हमारे पास आ गया सेवेंटी फाइव और equals to N minus one. अब माइनस वन भी प्लस हो जाएगा, सेवेंटी फाइव और plus one N seventy six. तो नंबर ऑफ टर्म्स बच्चों इस एपी में कितनी टर्म्स हैं, सेवेंटी सिक्स टर्म्स हैं। आ, अगर इस एपी की सेवेंटी सिक्स टर्म्स हैं तो अब हमें इनका क्या निकालना पड़ेगा, सम निकालना पड़ेगा। सो अब हम लगाएंगे सम का formula, S N equals to N upon two into two A N minus one into D, okay. So S कितना आया, N seventy six, seventy six upon two into two into A, A क्या है बच्चों माइनस फाइव, ब्रैकेट में लिखेंगे, प्लस एन है seventy six minus one into और कॉमन डिफरेंस हमारे पास है बच्चों माइनस थ्री, Okay, so 2 से कैंसिल कर सकते हैं क्योंकि इवन नंबर है ये, 2 से कैंसिल हो जाएगा। टू थ्री ज़ा सिक्स, वन बचा के बना सिक्सटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो हमारे पास आ गया 38। इनको मल्टीप्लाई करेंगे plus minus minus, two five ज़ा टेन और प्लस यहाँ बचा 75 और into minus three, thirty eight into minus ten. अब क्योंकि पहले हम इन वैल्यू को मल्टीप्लाई करेंगे, सेवेंटी फाइव थ्री ज़ा fifteen, twenty one, two hundred twenty five और plus minus minus two hundred twenty five. Okay, now 38 into minus 10 और minus two hundred twenty five will be minus two hundred twenty five will be minus two hundred thirty five. Minus ten और माइनस टू ट्वेंटी फाइव कितना हो गया, माइनस टू थर्टी फाइव। अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो plus minus plus minus minus thirty eight into two hundred thirty five. Okay, so minus का साइन आ जाएगा आंसर में। 235 मल्टीप्लाई बाय 38, एट फाइव ज़ा फोर्टी, एट थ्री ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर प्लस फोर ट्वेंटी एट, एट टू सिक्सटीन और टू एटीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन टेन, थ्री टू ज़ा सिक्स और वन सेवन, जीरो, फाइव थर्टीन, नाइन एट, एट नाइन थ्री जीरो। ओके, तो बच्चों हमारे पास इस इस एपी में 76 टर्म्स हैं और उन 76 टर्म्स का जो सम है वो है माइनस एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड थर्टी। Therefore sum of 76 terms equals to minus eight nine three zero और यही हमें सॉल्व करना था। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया है बच्चों, और समझ आ गया है तो प्रैक्टिस करना क्योंकि डबल क्वेश्चन है। पहले इसमें एन निकालना पड़ेगा, जब एन निकल आएगा उसके बाद सम निकालेंगे। सो प्रैक्टिस करना और प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much.